बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel. तो आज हम बना रहे हैं Chicken Daliya. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। हमें अपनी रेसिपी को बनाने के लिए चाहिए चिकन, जो हमने लिए हाफ़ के जी, दलिया लिया है हमने हाफ़ के जी, एक बड़े साइज़ की प्याज, लहसुन अदरक का पेस्ट दो चम्मच, ज़ीरा सफ़ेद वन टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर वन टेबल स्पून, धनिया पाउडर वन टेबल स्पून, हल्दी पाउडर वन टीस्पून, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक पैन में हमने ऑयल लिया है, एक प्याली, इसमें हमने ज़ीरा डाला है और हम ज़ीरे को फ्राई करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को हम लाइट ब्राउन करेंगे। हाई टू मीडियम फ्लेम पर हमने प्याज को लाइट ब्राउन करना है। प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। चिकन को हम दो से तीन मिनट भूनेंगे, जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह भून लेंगे ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन दूर हो जाए। अब हम इसमें दलिया डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे और इन्हें अच्छी तरह से भून लेंगे। मसालों को हमने भून लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे एक लीटर के करीब और इसे हाई फ्लेम पर बॉयल आने देंगे। तो देखिए दलिया में बॉयल आ चुका है। अब हम इसे लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट पकने के लिए रख देंगे। तो देखिए दलिया हमारा तकरीबन बन चुका है। अब हम इसमें से चिकन को अलग कर लेंगे।
इसी तरीके से हमने सारी चिकन अलग कर लेनी है और उसके रेशे कर लेने हैं। तो देखिए चिकन के हमने रेशे कर लिए हैं। अब हम इसको चिकन को दलिए में डालेंगे और इससे पाँच मिनट पकने के लिए रख देंगे। अब हम इस स्टेज पर नमक टेस्ट करेंगे। अगर आपको कम लगता है तो आप इसमें मज़ीद नमक ऐड कर सकते हैं। मैंने भी इसमें नमक ऐड किया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Chicken Daliya हमारा रेडी हो चुका है तो हम इसे डिश आउट करेंगे। तो ये रही फाइनल लुक हमारी Chicken Daliya की, जो कि बहुत ही मज़ेदार और yummy.